इंडिया के वैदिक शास्त्र में हवा में उड़ने वाली कई मशीन्स का जिक्र है जिन्हें विमान कहा जाता है वैसे तो इन विमानों का कोई अंश अभी मौजूद नहीं है पर इनका जिक्र हमारे प्राचिंग गरंथों में कई बार हुआ है कई महा काविय जैसे रामायन महा भारत में इन विमानों का युद्ध के लिए इस्तमाल भी बताया गया है 1975 में स्वामी दयानन सरस्वती जी ने रिगुवेद का अधियन करने के बाद कहा कि ये विमान वाकई में प्राचीन भारत में मौजूद थे उनके द्वारा लिखी गई जैगुवेद भाष्य भूमिका में इन विमानों का जिक्र वैदिक मंत्रों में किया गया है जामायन में एक खास विमान का जिक्र है जिसका नाम है पुश्पक विमान ये विमान वैसे तो कुबेर का था लेकिन उनके भाई जावन ने उनसे ये विमान हतिया लिया था पुश्पक विमान महान आकेटेक्ट विश्वकर्मा ने ब्रह्मा जी के आदेश पर बनाया था ये विमान इतना विशाल था कि ये लगभग एक पूरे शहर जितना बड़ा था अब सवाल ये बनता है कि पुश्पक विमान और उस जैसे कई प्राचीन विमान कैसे काम करते थे क्या उस समय कोई खास विज्ञान मौजूद था प्राचीन भारत के लोगों ने अलग-अलग विमान बनाने और उनको कंट्रोल करने की टेकनीक के बारे में कई चीज़ी लिखी हैं जो कि अभी भी मौजूद हैं इन में खास तोर पर चार विमानों के बारे में बताया गया है संस्कृत के कुछ ऐसे दस्तावेज मौजूद हैं जो कि ये बताते हैं कि विमान कैसे बनाये जाए 1895 में मुंबई के शेवकुर बापोजी तलपड़े ने इंडिया के प्राचीन गरंतों की मदद से एक उड़ने की मशीन बनाई जिसका नाम था मरूत शाखा इस विमान ने 1800 फीट तक उड़ान भरी और ये सब हुआ राइड ब्रदर्स के दुनिया के पहले प्लेन उड़ाने के आठ साल पहले जिसका मतलब है दुनिया का पहला प्लेन राइड ब्रदर्स ने नहीं इंडिया के शिवकुर बापुजी तलपर ने बनाया था कुछ सालों पहले चाइना के आर्केलोजिस ने तिबेद के लाहसा में कुछ संस्क्रिट डॉक्यूमेंट डिसकावर की और उनको चंडिकर युनिवरसिटी में अधेयन के लिए भेज दिया युनिवरसिटी के डॉक्टर रुथ रीना ने इन डॉक्यूमेंट्स पर अधेयन करने के बाद कहा कि इन में अंतरिक्ष यान यानि की इंटरस्टेलर स्पेस्शिप बनाने के निर्देश है इन डॉक्यूमेंट्स में और भी कई रहसे जैसे अध्रिक्ष होना पहार के जितना भारी होने के बारे में बताया गया है लेकिन हमेशा की तरह यहां इंडिया में साइंटिस्ट ने इन डॉक्यूमेंट्स को सीरियसली नहीं लिया लेकिन जब चाइना ने अनाउंस किया कि वो अपने स्पेस प्रोग्राम में ये जानकारी यूज लेंगे तब इसकी एहमियत यहां बढ़ने लगी 1875 में इंडिया के एक मंदर से प्राचीन गरंथ मिले जिनका नाम था वैमानिक शास्त्र जो की रिशी भारत वाज ने लिखे थे वेमानिक शास्त्र में इंडिया के प्राचिंग विमानों के बारे में जानकारी थी उनमें इन अदभुद मशीन्स को बनाने की जानकारी थी और तो और कई रहसे थे जैसे की इन मशीन्स को इन्विजिबल कैसे किया जाए वेमानिक शास्त्र को 1969 में संस्कृट से हिंदी में ट्रांसलेट किया गया फिर बाद में 1973 में इंग्लिश में किया गया वेमानिक शास्त्र में विमानों की तस्वीरों के साथ साथ आठ अध्याय यानि की आठ चैप्टर्स हैं इसमें तीन तरह के विमानों के बारे में बताया गया है जिसमें ऐसे उकरण है जो कभी आग नहीं पकड़ेंगे और कभी तूटेंगे नहीं विमानिक शास्त्र में विमान के 31 जरूरी पुर्जे और 16 पदार्थों के बारे में बताया गया है समरंगन सूत्रधार एक वैज्ञानिक गरंथ है जो विमान से हवाई आतरा के बारे में बताता है इस गरंथ में 230 श्लोक हैं जो उडान की जानकारी देते हैं ये उडान के हर संभव पहलों की जानकारी देते हैं इंडिया के मैसूर की International Academy of Sanskrit ने इन प्राचीन गरंथों का अधेयन किया और इससे जो भी जानकारी मिली उसको एक बुक में पब्लिश किया उस बुक का नाम है Aeronautics A Manuscript from the Prehistoric Past मानो या ना मानो पर नासा का नया स्पेसक्राफ्ट Dragon हमारे प्राचीन गरंथों के विमान से काफी मिलता जुलता है अब सबका अलग अलग नजरिया है या तो ये विमान और उसकी बातें सब पुराने जमाने के लोगों की कल्पना है या फिर कोई ऐसी टेक्नलोजी है जो की आज के जमाने से भी बहुत एडवांस है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और हमें नीचे कॉमेंट सों बताइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के लिए यहां क्लिक करें थांक यू